हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो है, तो आई होप आप लोगों को ये पसंद आएगा। हम लेडीज़ के पास घर में तो काफ़ी सारे काम होते ही हैं, लेकिन साथ के साथ बाहर भी कई काम होते हैं। तो बाहर जब भी हम लोग जाते हैं तब भी हमें टेंशन लगी होती है कि अगर बच्चे या मेल पर्सन कोई घर में है तो वो टाइम से खाना खा सके। तो आई आज की जो वीडियो है इन्हीं टेंशन को आपकी बिल्कुल दूर कर देगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जैसे ही सर्दियों का मौसम आता है, हम सभी के घर में बच्चे बूढ़े होते हैं और हमें भी कई बार ठंड लग जाती है और सर्दी जुकाम की शिकायत पूरी सर्दियाँ बनी ही रहती हैं। बच्चों में प्रॉब्लम खासकर ज़्यादा होती है। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पाँच से सात लहसुन की कलियों को लेकर इस तरीके से आप कूट लीजिए या फिर आप ना इसे छोटा छोटा कट भी कर सकते हैं। मैंने बस इसे एक बार इस तरीके से बस प्रेस कर दिया है ताकि इसका जितना भी जूस है वो निकल सके। और अब हम इसे एक तड़का पैन में डालेंगे और इसमें तीन से चार चम्मच तक हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल आपको यहाँ पर सरसों का ही लेना है और साथ ही मैंने यहाँ पर डाला है आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन भी काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है और इसी के साथ यहाँ पर डाला है हींग और ये बहुत ही अच्छी एक चीज़ बनकर तैयार हो रही है। मैं आपको इसका यूज़ भी दिखाऊंगी कि कैसे यूज़ करना है। और इस तरीके से जब ये सारी चीज़ें पक जाए तो हमें इसे गैस से उतार देना है, बंद कर देना है गैस को। और यहाँ पर इसे मैं एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। और ये देखिए, आप इस तरीके से बनाकर घर में जो बूढ़े लोग हैं उनको भी दे सकते हैं ताकि वो अपनी मालिश कर सके, क्योंकि ठंड के टाइम में जो जॉइंट पेन होता है उन लोगों का काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा एक रेमेडी है जिससे जॉइंट पेन हो या छोटे बच्चे हो, उनको आपने देखा होगा कि सर्दी के टाइम में बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम की दिक्कत लगी रहती है। तो आप रोज़ रात को सोने के टाइम पर इस तरीके से बच्चों के जो पैर होते हैं उसमें मालिश कर सकते हैं, उनकी हथेलियों पे मालिश कर सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है ये, बॉडी में गर्माहट को बना के रखता है। और आप इस तरीके से बच्चों को हाथ पैरों में लगा देंगे तो आप देखेंगे कि बच्चों में जो ये कफ कोल्ड की दिक्कत होती है सर्दियों के टाइम पर, ये बिल्कुल भी नहीं होगी। और आप भी इसका यूज़ कर सकते हैं, हर कोई घर में इसका यूज़ कर सकता है। बहुत ही अच्छी रेमेडी है और आप इससे एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके भी रख सकते हैं। और चलिए नेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स शेयर कर रही हूँ जो आपके बहुत काम आएगी, आपके काम को बहुत आसान कर देगी। तो यहाँ पर सबसे पहले जब भी हम लोग पूड़ी वगैरह बनाते हैं तो आपने देखा होगा कि अजवाइन को हम लोग हाथों से क्रश करके डालते हैं, लेकिन अगर आप अजवाइन को इस तरीके से थोड़ा सा कूट कर डालेंगे तो अगर आपके पास कभी अजवाइन कम भी है तो उसका सारा फ्लेवर निकल के आएगा और जो हम लोग हाथों से मल के डालते हैं उससे भी कहीं ज़्यादा इसका फ्लेवर इसमें आता है। तो यहाँ पर इस तरीके से डालकर पाँच से सात बार हमें अच्छे से कूट देना है ताकि इसका थोड़ा सा रस निकल सके। और अब जो आप पूड़ी का आटा लगाएंगे तो उसमें आप इसे डालकर गूँथें बहुत ही टेस्टी पूड़ियाँ बनेंगी। आप देखेंगे कि अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग आता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी पूड़ियाँ बनती है। और यहाँ पर नमक और तेल डालकर जैसे आप पूड़ी बनाते हैं उसका आटा लगा लेंगे। और ये टिप आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ कि कई बार हमें बाहर जाना होता है और घर में कोई मेल पर्सन है, उन्हें खाना बनाना नहीं आता, या बच्चों के लिए, या कभी-कभार हम लोग पार्टी वगैरह में जाते हैं या किसी शादी ब्याह में हमें लेट आना होता है, हमें पता होता है कि घर आके हमें खाना बनाना है, तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा आलस आता है, मन भी नहीं करता लेट नाइट कुछ बनाने का। तो इस टिप को आप उस टाइम के लिए ज़रूर फॉलो कीजिएगा, या जो बच्चे हॉस्टल वगैरह में रहते हैं वो भी इस टिप को फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक बार में तीन से चार पूड़ियाँ बेल लीजिए। आप बड़ी पूड़ी को बेलकर उसमें से भी छोटी-छोटी कट कर सकते हैं या फिर एक सिंगल सिंगल भी बेल सकते हैं। और तवे पर आपने डालकर आगे पीछे से हल्का हल्का सेकना है। बस आप समझ लीजिए कि थर्टी फोर्टी परसेंट ही हमें इन पूड़ियों को सेकना है, बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, बिल्कुल हल्का हल्का सा। ये देखिए यहाँ पर ये थोड़ी ज़्यादा सिक गई है, इससे भी आप कम सेकिएगा। बस इस तरीके से इतना सेक कर हमें हटा लेना है इन पूड़ियों को। और ये देखिए बहुत ही अच्छी टिप है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जितनी पूड़ियाँ हैं आपने इसी तरीके से आगे पीछे से ट्वेंटी थर्टी परसेंट की जितना सेक लेना है। ये देखिए बस थोड़ी थोड़ी सी हमें सेकनी है और सेक कर इसे हम हटा लेंगे। और देखिए अब हम इसका यूज़ कैसे करना है, आपको इस तरीके से सेक कर आप किसी भी एयर टाइट जो आपके पास कटोरा हो या जिसमें आप रोटी पैक वगैरह करते हो उसमें आप इस इन पूड़ियों को पैक करके रख दीजिए और आप एक हफ्ते तक भी इन पूड़ियों को बिल्कुल गर्मा गर्म फ्राई करके खा सकते हैं। जब भी आप पूड़ियाँ स्टोर कीजिएगा तो ध्यान रखिएगा कि पूड़ियों को पूरी तरीके से ठंडा कर लेना है। और ये देखिए यहाँ पर पूड़ियाँ अच्छे से जब ठंडी हो जाए तो हमें एक बॉक्स में डालकर इसके बंद करके फ्रिज में डाल के रखना है। हमें फ्रीजर में नहीं डालना है, सिर्फ फ्रिज में डालना है। और आप एक हफ्ते तक आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पूड़ियाँ बनती हैं। ये देखिए इस तरीके से जब भी आप बाहर से आएँ तो फ्रिज में से इसको निकाल कर और बनाने से आप 10 मिनट पहले इसे निकाल दीजिए और गर्मा-गर्म तेल में आप इन पूड़ियों को फ्राई कीजिए। और ये पूड़ियाँ बिल्कुल जैसे आप फ्रेश बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही लगेंगी और बहुत ही फूली फूली पूड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं। और टेस्ट भी बिल्कुल इनका बहुत ही अच्छा आता है, मतलब आप बिल्कुल पहचान ही नहीं पाएंगे कि ये पूड़ियाँ हमने पहले से बनाकर रखी हुई है। और बहुत ही जल्दी ये पूड़ियाँ फ्राई हो जाती है क्योंकि पहले से भी काफ़ी पकी होती है, तो बहुत ही जल्दी पूड़ियाँ फ्राई हो जाती है और बिल्कुल भी तेल ऑब्जर्व भी नहीं करती। ये देखिए मैंने बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाला हुआ है और इसी में ये पूड़ियाँ आप देख सकते हैं कि कितनी फूली फूली बनकर तैयार हो रही है। कभी कभार हमारे घर पर जब गेस्ट आते हैं तो गेस्ट आने के टाइम पूड़ियों को बेलना फिर छानना काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो जाता है, तो आप पहले से पूड़ियों को इस तरीके से बनाकर स्टोर करके रख सकती हैं।
और गेस्ट के आने पर फटाफट गर्मा गर्म पूड़ियाँ तैयार कर सकती हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये दोनों आइडियाज़ बहुत पसंद आए होंगे। पसंद आए हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि ये टिप आपको कैसी लगी है। Thanks for watching, bye bye.